इससे पहले हमने डिस्कस किया कि कीवर्ड्स को हमने रिसर्च करके ग्रुप्स में डिवाइड करना है और पेजेस के साथ एसोसिएट करना है। इस लेसन में हम डिस्कस करेंगे कि वो क्यों ज़रूरी है और वो कैसे आप कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको मिसाल दूंगा कि let's suppose अगर आप कपड़े ढूंढ रहे हैं और अगर आप जेंट्स गारमेंट लिखें और Google में सर्च के अंदर आपको फीमेल गारमेंट्स की पेज रैंक हो जाए, तो एज अ ब्रांड अगर वेबसाइट आपकी है और यूज़र वहाँ क्लिक करके आपके पेज पे आता है तो आपके ख्याल में उसको कैसा फील होगा? क्या वो आपसे बाय करेगा या वो दोबारा वेबसाइट पे आएगा आपकी? उसने ढूंढा कुछ और उसको मिला कुछ, और आपको भी वो सेल नहीं मिलेगी क्योंकि वो आपको चाहिए था कि उस कीवर्ड को ऑप्टिमाइज़ करते जो वो ढूंढ रहा था, उसके अगेंस्ट वो वाला पेज ऑप्टिमाइज़ करते जिस पे उसको जाना चाहिए था, जो कि जेंट्स का गारमेंट्स का पेज था। ये एक बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है तमाम वेबसाइट्स में, और ये इसी वजह से होती है कि कीवर्ड सर्च जब ठीक नहीं होती, आप उसको प्रॉपर ऑप्टिमाइज़ नहीं करते, आप उसकी स्ट्रक्चर के साथ उसको लिंक नहीं करते, तो इसीलिए ये प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। और यही वजह है कि मैं बार-बार ये एम्फेसाइज़ कर रहा हूँ कि हमने इसको as a primary importance, important activity लेनी है इस कीवर्ड रिसर्च को, क्योंकि अगर ये गलत हो गई तो आपकी पूरी SEO गलत हो सकती है। इसको मैं आपको विजुअली दिखाना चाहूँगा। फॉर एग्जांपल, आपकी मोबाइल फ़ोन शॉप की ही वेबसाइट है, उसमें सबसे पहला पेज होम पेज है जिसको आपने मोबाइल फ़ोन्स के अगेंस्ट आपने ऑप्टिमाइज़ किया या आपने उसको keyword group one, keyword group assign किया जो कि मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड था। उस कीवर्ड ग्रुप में आपके मोबाइल फ़ोन की प्राइसेस या बाय मोबाइल फ़ोन या मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड दूसरे कीवर्ड्स जो आपको लगता है कि आपके होम पेज पे ऑप्टिमाइज़ होने चाहिए, आपने वो एक ग्रुप उसको एसोसिएट कर दिया। इसी तरह से आपके मोबाइल फ़ोन, मोबाइल फ़ोन की कैटेगरी के अंडर एक और कैटेगरी थी जो कि एसेसरीज़ की थी। तो आप ये चाहेंगे कि अगर कोई मोबाइल फ़ोन एसेसरी सर्च कर रहा है तो वो कहाँ लैंड करना चाहिए? जी, उसको लैंड एसेसरीज़ के पेज पर ही करना चाहिए। अगर वो कहीं और लैंड करेगा तो उसके लिए मसला होगा क्योंकि उसको एसेसरीज़ नहीं मिलेंगी। तो आप क्या करेंगे कि आप मोबाइल फ़ोन एसेसरीज़ का एक कीवर्ड ग्रुप बनाएंगे और उसको मोबाइल फ़ोन एसेसरीज़ के पेज के साथ ही एसोसिएट कर देंगे, जो कि यही होगा कि जब आप, जब भी कोई बंदा या जब भी कोई सर्चर वो कीवर्ड सर्च करे, आपका ये वाला पेज ऑप्टिमाइज होना चाहिए और यही वाला पेज रैंक करना चाहिए Google के ऊपर। अब Google खुद से ये डिसीजन नहीं लेता, ये डिसीजन आपको Google को हेल्प करना होता है ताकि Google आपकी बिहाफ पे ये डिसीजन ले। तो अगर आप ये कीवर्ड दो तीन जगहों पे ऑप्टिमाइज़ कर देंगे तो Google ये समझेगा कि शायद दूसरा पेज ज़्यादा रेलिवेंट है या शायद पहला पेज ज़्यादा रेलिवेंट है। जब Google कंफ्यूज रहेगा वो आपको गलत पेज को रैंक कर सकता है और गलत पेज रैंक करने का मतलब वही है कि अगर उसने सर्च ईयरफोन्स किया है तो वो जाके लैंड कर रहा है एसेसरीज़ के ऊपर, या उसने सिर्फ उसने एसेसरीज सारी मांगी थी और आप उसको सिर्फ ईयरफोन्स के पेज पे लैंड कर रहे हैं। तो इसी तरह से अगर आप स्ट्रक्चर को फॉलो करें तो होम पेज, होम पेज के अंडर एसेसरीज़ का पेज और एसेसरीज़ के अंदर ईयरफोन्स आ जाते हैं। और ईयरफोन्स के अंडर भी अगर आप कैटेगराइज करें तो आप ब्रांडेड ईयरफोन्स ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल एप्पल के ईयरफोन्स या सैमसंग के ईयरफोन्स या डिफरेंट ब्रांड्स के आप ईयरफोन्स उसको सॉर्ट कर सकते हैं। सो आइडियली स्ट्रक्चर को कीवर्ड से आप कैसे ऑप्टिमाइज़ करेंगे कि जब कोई सैमसंग सर्च करे तो सैमसंग के पेज पे लैंड करे, जब कोई आईफोन सर्च करे तो आईफोन के पेज पे लैंड करे, जब वो कोई ईयरफोन सर्च करे तो उसको ईयरफोन के ऊपर ही लैंड करना चाहिए। और अगर कोई एसेसरीज सर्च करे तो एसेसरीज के पेज पे जाए। और अगर कोई सिर्फ मोबाइल फ़ोन या मोबाइल फ़ोन प्राइसेस सर्च कर रहा है तो वो आप मोबाइल फ़ोन के पेज पर ही लैंड करे। सो ये स्ट्रक्चर आपकी गारंटी होती है SEO की बेस अच्छी बनने की। अगर आपने ये बेस ही गलत बना दी, अगर आपने स्ट्रक्चर ठीक ना रखा या स्ट्रक्चर ठीक रखने के बाद अगर कीवर्ड सही तरह से ऑप्टिमाइज़ ना किए तो मसला ये होगा कि आप ओवरलैप करेंगे और यही ओवरलैप हमने अवॉइड करना है कि एसेसरीज़ का पेज मोबाइल पेज के साथ ओवरलैप नहीं हो सकता और मोबाइल फ़ोन का पेज एसेसरीज़ के पेज के साथ ओवरलैप नहीं हो सकता। यही वजह है कि इसको आपने बड़ी गौर से और बड़े ध्यान से आपने ऑप्टिमाइज़ करना है। और इसीलिए अगर आपको क्लाइंट के साथ बैठकर या ख़ुद बैठकर अपना पूरा बिज़नेस का स्ट्रक्चर रिव्यू करना पड़े कि आपके बिज़नेस क्या है, उसकी कितनी प्रोडक्ट्स हैं और उन प्रोडक्ट्स के ऊपर कौन-कौन से पेज बनने चाहिए, उनका प्राइसिंग का पेज सेम होगा या डिफरेंट होगा, उनके अंडर कौन-कौन से पेजेस होंगे। और जब आप ये स्ट्रक्चर क्लियर कर लेंगे उसके बाद आप उसको कीवर्ड सर्च करके बारी-बारी हर हर पेज के ऊपर एक कीवर्ड का ग्रुप असाइन करेंगे और जब वो ग्रुप असाइन हो जाएगा तो आप मेक श्योर ये कीजिएगा कि उसमें किसी भी तरह से ओवरलैप ना हो और जो भी पेजेस जिस कीवर्ड के साथ ऑप्टिमाइज्ड हैं वो वही रहें, क्योंकि जैसे ही आप डुप्लीकेट करेंगे या ओवरलैप करेंगे आप Google को भी कंफ्यूज करेंगे और आपकी SEO भी डाउन हो जाएगी। आपका ऑलरेडी कंपटीशन है आपके कंपेटिटर्स के साथ जो कि आपके इन्हीं कीवर्ड्स पे अपने वेबसाइट के ऊपर रैंक करना चाहते हैं। आपने उनसे तो जगह लेनी ही है, लेकिन अल्टीमेटली जब आपके दो तीन पेजेस एक ही कीवर्ड के ऊपर ऑप्टिमाइज्ड होंगे तो Google कंफ्यूज रहेगा कि आपके कौन से पेज को ऑप्टिमाइज़ करना है। तो यही प्रॉब्लम असल में आपके सेल्फ कंपेटिटर बना देगी आप ही के पेजेस को, जिसका नुकसान ये होगा कि आप अपने आपके दो तीन पेजेस आपस में ही मुकाबला कर रहे होंगे, जबकि असल में होना ये चाहिए कि आप एक कीवर्ड के ऊपर फोकस करें जो कि एक पेज से असाइंड हो और सिर्फ वही पेज ऊपर आए, ना कि आप मल्टीपल पेजेस को एक ही कीवर्ड के ऊपर रैंक करवाएं। आप हमेशा एक पेज के ऊपर एक फोकस ग्रुप रखेंगे तो आपकी SEO बड़ी बेहतर हो जाएगी।